Friends, आज मैं aloo bhujia की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बिल्कुल आसान है बनाना और बिना प्याज की मदद से इसे मैं तैयार की हूँ। आप किसी व्रत में भी इसे खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। मैं सविता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो आलू को देखिए, मैं अच्छी तरीके से बिना छीले हुए काट ली हूँ। लंबे कुछ शेप है, कुछ चौड़े शेप में है। तो देखिए, मेरी तेल गर्म हो चुकी है फ्रेंड्स। मैं सरसों तेल का ही यूज करती हूँ ज़्यादातर सब्ज़ी बनाने में। तो फ़ोरन के रूप में देखिए, मैं जीरा और लाल मिर्च दी हूँ। अच्छी तरीके से चटक जाने के बाद मैं कटी हुई आलू को इसमें डाल दी हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसमें किसी भी तेल का यूज कर सकते हैं। तो मैं सरसों तेल का ही यूज की हूँ, क्योंकि सरसों तेल में फ्लेवर काफ़ी अच्छी आती है सब्ज़ी की और सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी लगती है। तो ये देखिए, मैं अच्छी तरीके से इसे फैला दी हूँ और ढक के ही मैं पका रही हूँ फ्रेंड्स। शुरू शुरू में जब भी इसे चलाइए तो चलाने के बाद अच्छी तरीके से फैला दीजिए, जिससे इसका मॉइस्चर अच्छी तरीके से ख़त्म हो जाए और टूटे नहीं और आँच हाई ही रखना है। तो ये देखिए, मैं अभी दो तीन बार चला रही हूँ, जिसमें मेरी गैस की हाई तेज़ है और पानी अच्छे तरीके से सूख जाएगी, लेकिन इसे मैं ढक के ही पका रही हूँ। तो इस बार देखिएगा फ्रेंड्स कि मेरे आलू की कलर काफ़ी अच्छी तरीके से चेंज हो चुकी है, क्योंकि मेरी पानी जो भी इसका मॉइस्चर होगा ख़त्म हो गई है। अब मैं गैस को थोड़ा सा मतलब कि मीडियम कर दी हूँ और फिर भी इसे मैं ढक के पकाऊंगी और इस तरीके से पूरी तरीके से समेट दूंगी, फैला के नहीं पकाऊंगी अब इसे, जिससे मेरी ये सॉफ्ट बन के ये भुजिया तैयार हो। मैं कुरकुरे भुजिया नहीं बना रही हूँ, सॉफ्ट बना रही हूँ। तो ये देखिए, जब आलू की कलर थोड़ी चेंज हो गई है तो इसमें मैं स्वाद के अनुसार नमक डाली हूँ। आप चाहे, मैं नॉर्मल नमक डाली हूँ फ्रेंड्स, आप इसके जगह सेंधा नमक, रॉक साल्ट का यूज कर सकते हैं जो यदि व्रत में खाएंगे तो। और ये देखिए, मैं हल्दी डाल दी हूँ। बस ये दो मसाले का यूज की हूँ फ्रेंड्स, सिर्फ नमक और हल्दी। इसके सिवा मैं कोई मसाला यूज नहीं करूँगी इसमें। और इसे जब भी पकाऊंगी तो मैं ढक के ही पकाऊंगी और इस तरीके से चारों तरफ से समेट के पकाऊंगी। आप कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितनी अच्छी लग रही है और बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। ये पूरी पराठा किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। दाल चावल के साथ ही बहुत अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। बिना प्याज, बिना किसी मसाले के भी आपकी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए, मैं इस भुजिए को और भी स्पाइसी और टेस्टी बनाने के लिए हरी मिर्च मैं डाल दी हूँ और इसे मैं लास्ट में डाली हूँ, जिससे मेरी मिर्ची जले नहीं और फ्लेवर अपना बरकरार रखे और बहुत ही देखने में भी सुंदर लगे और खाने में भी टेस्टी लगे। तो ये देखिए मैं मिला दी हूँ अच्छी तरीके से और इसे इस अच्छी तरीके से ढक दे रही हूँ। एक दो दो बार और चलाऊंगी फ्रेंड्स, इसके बाद मेरी भुजिया तैयार हो जाएगी। और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। ये कलर आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी लग रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी अब ये रेसिपी तो लगभग तैयार हो चुकी है। इसे एक बाउल में मैं निकाल लेती हूँ। और यदि फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स। और कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितनी अच्छी भुजिया तैयार हुई है। आप इसे पूरी पराठा चपाती के साथ एंजॉय कीजिए। बच्चे को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और काफ़ी टेस्टी लगते हैं, बच्चे को काफ़ी अच्छी पसंद आती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। तब तक अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए। Take care friend, bye, thank you.